प्यारे बच्चों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप Nth Derivative कैसे फाइंड आउट करोगे tan inverse x के लिए, आ, लेकिन लास्ट वीडियो में जो हमने रिजल्ट छोड़ा अपना वो था हमारा minus one raise to power n minus one n minus one factorial upon two i one upon x minus i का whole power n minus one upon x plus i का होल पावर एन। ये हमारा लास्ट वीडियो में आंसर था tan inverse x के Nth Derivative के लिए। लेकिन अभी कुछ बच्चों की रिक्वेस्ट है कि सर इसके आगे De Moivre Conversion है, आपने वो नहीं समझाया है, तो ये वीडियो स्पेसिफिकली उसके एक आगे वाला पार्ट है, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने पहली वाली वीडियो नहीं देखी है जिसमें tan inverse x का Nth Derivative find out किया है मैंने, तो आप वो वीडियो देख सकते हो। वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। एंड उस वीडियो को देखने के बाद में आप ये वाली वीडियो देखिएगा ताकि आपको ये चीज क्लियर हो जाए कि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, मान लीजिए इसको De Moivre Theorem Conversion करने के लिए हम लोग ये करेंगे, let x equals to r cos theta and one equals to r sin theta. हमने दो चीजें कर ली, हमने मान लिया x equals to r cos theta and x equals one equals to r sin theta, और ये वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट करेंगे अपने इस रिजल्ट के अंदर। तो ये रिजल्ट हमारा कुछ चेंज होके ऐसा हो जाएगा, minus one raise to power n minus one n minus one factorial upon two i dot one upon x minus i की अगर हम बात करें तो x इक्वल्स टू मैंने बोला r cos theta minus, यहां पे i लिखा हुआ है तो हम इसे ऐसे मान सकते हैं ना, i dot one, तो वन की जगह पे मैंने लिखना है r sin theta और इसकी होल पावर हो जाएगी n minus one upon, same चीज यहां पे करनी है आपको, r cos theta plus i r sine theta की होल पावर n। अब ध्यान से देखिए दोनों में r है, कॉमन हो जाएगा, यहां पे भी दोनों में r है, कॉमन हो जाएगा, ये टोटल से बाहर निकलेगा तो हमारे पास में कॉमन आएगा finally one minus one raise to power n minus one n minus one factorial upon two i and dot r raise to power n, और हमारे पास में हो जाएगा बच्चों one upon cos theta minus sine theta, और यहां पे आई भी है बच्चों, है ना, raise to power n minus one upon cos theta plus i sine theta, okay, की होल पावर n। अब यहां ध्यान से एक चीज समझ लीजिए कि De Moivre Theorem क्या कहता है। De Moivre Theorem का एक बहुत छोटा सा स्टेटमेंट है कि अगर मैं बोलूं cos theta plus sine theta i sine theta complex के फॉर्म में होने चाहिए, कंडीशन है कि होल पावर n है, तो इसको हम De Moivre Theorem के हेल्प से लिख सकते हैं एन को थीटा के फॉर्म में, cos n theta plus i sine n theta. बस यही हमारा De Moivre's Theorem का स्टेटमेंट है। इस स्टेटमेंट को हमें समझ लेना है। अब यही वैल्यू हम लोग यहाँ पे रखने वाले हैं, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, minus one raise to power n minus one dot n minus one factorial upon two i dot r raise to power n, और यहाँ पे इसको हम ले जाएंगे न्यूमरेटर में, तो हो जाएगा cos theta minus i sine theta की whole power minus n minus, ठीक है, ये रिजल्ट हमें मिल गया। अब इस रिजल्ट में हम लोग ने क्या करना है, सेम अपना वही De Moivre's Theorem का कॉन्सेप्ट अप्लाई कर देना है। तो हमारे पास ये वाला पार्ट, ये पार्ट तो सेम ही रहेगा, इस पार्ट को तो हमें छेड़ना नहीं है, तो इसको अभी मैं ऐसे लिख दे रहा हूं फिलहाल। ये वाले पार्ट में, पहले पार्ट में क्या चेंज होगा, ये हो जाएगा cos n theta minus i sine n theta minus, यहां पे देखिए बाहर में माइनस है, अच्छा एक चीज और यहाँ पे माइनस लगाना भूल गया मैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपके पास में cos n theta, लेकिन n माइनस टाइम्स था, और cos माइनस थीटा हमें मालूम है क्या होता है, cos थीटा होता है। क्लियर है? तो जब मैंने cos में लिखा cos माइनस एन थीटा, तो ये हो जाएगा cos थीटा, यानी कि cos नेगेटिव में चेंज नहीं होता है, है ना। अब ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, बाहर नेगेटिव साइन है अंदर पॉजिटिव साइन है, तो ये चेंज हो जाएगा। लेकिन हमें ये मालूम है कि sine minus theta always minus sine theta होता है, <coughs> सॉरी, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास again plus i sine n theta हो जाएगा। अब देखो कुछ पार्ट है आपके पास जो कैंसिल आउट होना चाहिए, कहीं पे गड़बड़ कर दी हमने कुछ, माइनस माइनस देन प्लस, हाँ दोस्तों ये हमने गड़बड़ कर दी यहाँ पे पहले वाले पार्ट में हमने यहाँ पे लिखा ना cos theta minus i sine n theta, तो यहाँ पे ना साइन की पावर क्या हो जाएगी, नेगेटिव है तो साइन माइनस थीटा होगा ये, और ये हो जाएगा आपका पॉजिटिव। क्लियर है? तो आपके कॉस से कॉस कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आपके पास क्या, साइन थीटा, और साइन थीटा और साइन थीटा आपके ऐड हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा आपके पास टू आई साइन थीटा। तो इसको अब नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। देखिए हमारे पास में क्या है, minus one raise to power n minus one n minus one factorial upon two i R raise to power n dot two i sine theta, sine n theta बच्चों, ठीक है। टू आई से आपका टू आई कैंसिल हो गया, तो फाइनली आपके पास बचा minus one raise to power n minus one n minus one factorial sine n theta upon r raise to power n. अब एक छोटा सा ट्विस्ट है, हमने लास्ट वीडियो में माना था one equals to r sine theta, तो ये क्या हो जाएगा r equals to one upon sine theta, या हम ऐसा बोल सकते हैं कि sine theta equals to one upon r. दोनों तरफ अगर हम पावर एन ले लें तो ये क्या हो जाएगा sine raise to power n theta equals to one upon r raise to power n. तो one upon r raise to power n यहाँ पे हमारा जो है इसको हम लोग सब्सटीट्यूट कर देंगे और इसकी जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, minus one raise to power n minus one n minus one factorial sine n theta dot sine raise to power n theta, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल आंसर है। तो जिन बच्चों की क्वेरी है कि सर De Moivre's Theorem का यूज करके कुछ फाइनल रिजल्ट हमारी बुक्स में लिखा हुआ है, आप प्लीज वो वाला आंसर हमें बता दीजिए, तो बच्चों यही आंसर I am sure कि आपकी बुक में लिखा होगा, ठीक है। अगर आपको यहां तक समझने में कोई कंफ्यूजन है या कोई क्वेरी है आपकी तो प्लीज आप मुझे बता सकते हैं कमेंट करके, एंड uh, अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझे वो भी कमेंट में बता सकते हैं। तो बच्चों इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।